Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, दोस्तों अगर आपके पास YouTube का ये error आ रहा है आपके Android Smart TV में, तो आप जो है इस error को इजीली रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सिंपल स्टेप है, आप इस स्टेप को फॉलो कीजिए। सबसे पहले दोस्तों आपको जो है Android Smart TV की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको जो है यहाँ पर सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर फाइंड आउट करना है YouTube application. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको क्लिक कर कर आप ऐप इन्फो ओपन कीजिए। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर क्लियर कैचे पर क्लिक करना है। फिर आपको ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक करके ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों आपको जो है यहाँ पर बैक आना है। उसके बाद आपको जो है फिर से smart tv की सेटिंग में जाना है। सेटिंग के ऊपर क्लिक कर कर सेटिंग को ओपन कीजिए। फिर आप जो है एक बार यहाँ पर वाईफाई नेटवर्क जो है डिस्कनेक्ट कर कर कनेक्ट कीजिए। उसके बाद आप फिर से Android Smart TV के सेटिंग में आइए यहाँ पर। उसके बाद अकाउंट एंड साइन इन का ऑप्शन है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिमूव अकाउंट के ऊपर क्लिक कर कर आपको जो है जीमेल अकाउंट को एक बार रिमूव कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है यहाँ पर। फिर दोस्तों आपको जो है फिर से Android Smart TV की सेटिंग में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है, सी ऑल ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है YouTube, आप इसको क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर अनइंस्टॉल अपडेट के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। फिर आपको जो है बैक आना है। उसके बाद दोस्तों आपको Android Smart TV की सेटिंग में आना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर डिवाइस प्रेफरेंस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पर डेट एंड टाइम के ऊपर क्लिक कीजिए। फिर आपको यहाँ पर चेक करना है डेट एंड टाइम करेक्ट है या नहीं। अगर आपके पास डेट एंड टाइम करेक्ट नहीं है तो आप इसको करेक्ट कीजिए। यहाँ पर से आप इसको पहले मैनुअली सेट कीजिए। यहाँ पर इसको टर्न ऑफ करना है। उसके बाद यहाँ पर set date and set time. उसके बाद आप यहाँ पर यूज़ नेटवर्क प्रोवाइडेड टाइम इस वाले ऑप्शन को आप सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर बैक आना है। फिर आप अपने smart tv को एक बार रीस्टार्ट कीजिए। फिर प्ले स्टोर में जाकर आप YouTube application को अपडेट कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज़ लाइक कर देना और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।